तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ दोस्तों आप सब ठीक होंगे। मैं ऑफिस से आ चुका हूँ और मुझे करना है आज घर की सफाई। देख सकते हो यहाँ पर थोड़ी सी झाड़ू मारनी है और बहुत सारे बर्तन रखे कल रात के ही, और मुझे इनको धोने हैं। और सुबह के और रात के दो बर्तन हो गए, तो इतने सारे बर्तन हो गए मुझे धोने हैं। और अभी भाई काम पे से नहीं आया, वो भी गांव से आ गया है, उसको आए हुए भी हफ्ता भर हो गया और संगीता को गए हुए चौदह दिन हो चुके हैं। तो चलिए फटाफट हम बिस्तर भी सही कर लेते हैं। बिस्तर भी गंदा हो रहा है और बिस्तर को भी साफ़ करना है और इसको भी झाड़ना है। उस पर भी बहुत सारी चावल वावल पड़े हुए हैं, जो खाता था वहीं छोड़ दे छूट जाते, दाने वाने गिर जाते थे, तो उनको साफ़ करना है। चलिए फिर फटाफट ये बर्तन धो लेते हैं और बर्तन धोने के बाद मिलेंगे आपको।
12 seconds later.
तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर कितने सारे बर्तन हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ कहाँ से शुरू करूँ, तो मुझे कुछ समझ नहीं आया, तो मैंने यहाँ से सीधा कुकर उठा के रगड़ना चालू करा। चलो फटाफट फिर दोस्तों बर्तन धो लेते हैं और उसके बाद मिलेंगे आपको। तो चलिए फटाफट धोते हैं इनको। तो दोस्तों फाइनली हमारे बर्तन धुल चुके हैं, दिखाता हूँ मैं आपको। तो आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने बर्तन धोए हैं, बर्तन मेरे चमक गए। तो आप मुझे कमेंट में बता देना। तो चलिए, और हमें गैस भी साफ़ करना है, चूल्हा भी साफ़ करना है, फटाफट सारा साफ़ कर लेते हैं। और आज खाना बनेगा ऊपर, क्योंकि मैं नहीं बनाऊंगा, क्योंकि मुझे नीचे बहुत दिन हो गए थोड़ी सफाई नहीं करी, तो मैं आज इसकी सफाई करूँगा घर की। तो चलिए दोस्तों झाड़ू से पूरे घर को साफ़ करते हैं, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो बोतल भी पड़ी हुई है, बोतल और धूल भी ज़्यादा धूल नहीं है, थोड़ी है, क्योंकि एक दो दिन में मैं मार देता हूँ, कभी कभी टाइम मिल जाता है तो मार देता हूँ, नहीं तो छोड़ देता हूँ। और पोछा भी मैं मारता रहता हूँ, इसलिए धूल मट्टी कम है। तो चलिए फटाफट अब इसको झाड़ू को मार लेते हैं और उसके बाद मिलते हैं आपको। तो फाइनली दोस्तों बर्तन भी धुल गए, झाड़ू भी मार दिया और गैस और चूल्हा दोनों साफ़ हो गया और सारा चीज़ें बेड भी साफ़ कर लिया। चलिए दोस्तों अब चलते हैं अपने मुंह को साफ़ करने, मुंह धोते हैं और फिर मिलते हैं आपको। और फ़ोन को लगा देते हैं चार्ज पे। तो
A few moments later.
तो दोस्तों फाइनली मैं मुँह हाथ धो के आ चुका हूँ और जब मैं मुँह हाथ धो के आता हूँ मुझे कुछ खाने के लिए चाहिए होता है। तो चलिए मैंने कुछ नमकीन निकाली खाने के लिए। तो देख सकते हो दो तरह की नमकीन मैंने कटोरे में डाल रखी है और खाना ऊपर बन रहा है, इसलिए मुझे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं नमकीन मस्त होकर खाऊंगा और थोड़ा सा मैं टीवी देखूंगा और थोड़ा आराम करूंगा और उसके बाद जब खाना बन जाएगा तो फिर चलेंगे खाना लेने और उसके बाद खा लेंगे। चलिए दोस्तों बाद में मिलते हैं आप। तो फाइनली दोस्तों खाना बन चुका है, ऊपर से आवाज़ आ गई है भैया खाना ले जाओ। तो आज उसने खाना बना के मुझ पे भी एहसान कर दिया है और अपने आप पे भी एहसान कर दिया है। देख सकते हो क्या खाना बनाया उसने, बिल्कुल सादा खाना बनाया, प्लेन खाना बनाया है। यहाँ पर आलू का चोखा है। चलिए फिर खाते। तो फाइनली दोस्तों खाना खा लिया है मैंने। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही, bye bye, tata, good night. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।